तो यार अगर फ्री फायर खेल रहे हो और बंदे तुमको हैकर ना बोले तब मजा नहीं आता। तो फिर तुम ये सोच लो कि फ्री फायर में तुमने कुछ करा ही नहीं है चार पांच सालों के अंदर।
है।
अब इसका ये मतलब नहीं है कि जो बंदे स्क्रिप्ट यूज कर रहे हैं मैं उनके बारे में बोल रहा हूँ, क्योंकि आज की वीडियो देखने के बाद तुमको मारने की आदत हो जाएगी।
क्यों?
रेड नंबर की बात कर रहा हूँ। अब देखो यार, इज्जत तुम्हारी तब बनेगी जब तुम हेडशॉट मारोगे। बॉडी शॉट से तो सब कोई खेल लेता है, लेकिन हेडशॉट मारोगे तो अलग इज्जत रहेगी तुम्हारी मार्केट में।
में।
मार्केट बोले तो फ्री फायर में। अब ये इज्जत बनाने के लिए तुमको हेडशॉट ही मारना पड़ेगा, क्योंकि बॉडी शॉट से तो सारे बंदे आजकल मार के चले जाते हैं।
हैं।
क्योंकि फ्री फायर में ऐसे ऐसे प्लेयर आ चुके हैं कि तुम थोड़े से मिस्टेक करोगे तो तुरंत तुमको हेडशॉट पड़ जाएगा। तो इसी वीडियो में मैं आपको फाइव ऐसे ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आराम से तुम अपने आप को सेव भी कर सकते हो और सामने वालों को हेडशॉट भी मार सकते हो। अब कल ही मेरे को एक बंदा बोल रहा था जो एंड्रॉइड यूजर था, बोल रहा मैं अब पीसी खरीदूंगा गेम खेलने के लिए।
अच्छा।
अब वैसे बंदे को हम क्या समझाए, डिवाइस मैटर करता है, लेकिन ये नहीं कि तुम पीसी खरीद लो उसके लिए।
लिए।
ये वही बात है, इसको समझाना और अज्जू भाई का फेस रिवील होना दोनों बहुत ही मुश्किल है।
लिए।
तो इस बात को बताने से मेरा मतलब था कि डिवाइस कोई सा भी हो चलेगा, आराम से हेडशॉट मार सकते हो उससे भी।
है।
तो यार मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ इस वीडियो देखने के बाद आपका दिल बहुत ज्यादा खुश होने वाला है। तो और वीडियो को अभी से लाइक कर दो और चैनल पर नहीं हो तो कर लेना चैनल को भी सब्सक्राइब। और उसको कैसे छोड़ सकते हो उसको भी दबा देना। आ, क्या बोलते हो उसको, अरे ये मेरे को याद नहीं आ रहा, लेकिन हाँ दबा देना। अच्छा हाँ, बेल आइकन, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर लेना। अब पहला पॉइंट में यार तुमको एक कैरेक्टर यूज करना है जिसका नाम है डी बी। अब ये कैरेक्टर पता नहीं क्या फॉर्मूला लगाया गरेना वालों ने, डी बी करके लिखा है, लेकिन यार इसका काम बहुत जबरदस्त है, तो इसको जरूर से लगा लेना। अब ये स्किल कैसे यूज होता है, मतलब कहाँ पे आपको हेल्प करता है हेडशॉट मारने में, वो मैं बताता हूँ। सबसे पहले जैसे आप यार ड्रैग करते हो और साथ में जॉयस्टिक पकड़ते हो तो यहाँ पे ये वाला स्किल ऑन हो जाता है। अब ऑन होने के बाद इसका क्या फायदा होता है, तो यार इसका सिंपल सा फायदा है एक्यूरेसी बढ़ाना। अब एक्यूरेसी कैसे बढ़ता है, जब भी तुम फायर करते हो ड्रैग के साथ और फिर जॉयस्टिक भी उसी के साथ पकड़ते हो, मतलब smooth triple four white triple four ऐसा आपने देखा होगा।
होगा।
जॉयस्टिक को लेके आगे एक पॉइंट में मैं पूरा क्लियर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले ये देख लेते हैं स्किल वर्क कैसे करता है। तो सिंपल मैंने बताया, जैसे आप ड्रैग करते हो साथ में जॉयस्टिक पकड़ते हो तो आपका एक्यूरेसी बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, जिससे हेड चिपकने का बहुत ज्यादा चांस रहता है। और वहीं पहले जो आपका व्हाइट नंबर दिखता था, अब इस कैरेक्टर लगाने के बाद जॉयस्टिक से अगर हेडशॉट मारते हो जॉयस्टिक पकड़ के, तो यार बहुत जबरदस्त रेड नंबर देखने को मिलने वाला है, तो ये जरूर से लगा लेना।
है।
अब तुमने स्मूथ ट्रिपल फोर और व्हाइट ट्रिपल फोर का गेम प्ले जरूर देखा होगा, उसमें यूएमपी से कैसे ओनली रेड नंबर मारते हो वो लोग, तो उसके पीछे एक ही रीजन है, वो लोग जॉयस्टिक यूज करते हैं।
लेना।
अब देखो हेडशॉट और जॉयस्टिक का कैसा कनेक्शन है मैं ये बताता हूँ। देखो जब भी जॉयस्टिक पकड़ते हो ड्रैग करते वक्त तो तुम्हारा एक्यूरेसी बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, जिससे हेडशॉट लगने के चांस और बढ़ जाते हैं। अब क्योंकि तुमने कभी कभी देखा होगा जब भी हम लोग ड्रैग करते बिना स्कोप खोले तो कैसे कभी कभी चिपक जाता है, अगर चेस्ट पे चिपका तो वहीं पे हमारा एम रह जाता है।
आते हैं।
लेकिन अगर जॉयस्टिक से, मतलब जॉयस्टिक पकड़ के आप हेडशॉट मारते हो ड्रैग करते हो तो वहां पे आपका एम लॉक नहीं होगा, जबकि ऊपर की ओर चला जाएगा। तो इसी को कहते हैं drag headshot trick with joystick, समझ रहे हो?
नहीं।
तो रहने दो फिर।
अब मैं बता ही नहीं रहा भाई, अब मैं क्या बताऊं, बताओ इतना।
बेकार है भैया, मैं तो टूट गया।
तो इसको अच्छे से समझने के लिए यहाँ पे देखो, जैसे ही मैं बिना जॉयस्टिक पकड़ के ड्रैग कर रहा हूँ तो हमारा एम इधर ही रुक जा रहा है। क्योंकि यहाँ एक्यूरेसी प्लस सेंसिटिविटी जो भी मूवमेंट के हम लोग चाहिए होता है वो बहुत ज्यादा कम हो जाता है बिना जॉयस्टिक पकड़े अगर हम लोग ड्रैग करते हैं तो। और यहाँ पे तुम देख सकते हो जब भी मैं ड्रैग कर रहा हूँ जॉयस्टिक पकड़ के, यानी कि अपोजिट डायरेक्शन में, मतलब मैं ऊपर ड्रैग कर रहा हूँ तो हमारा जॉयस्टिक का मूवमेंट नीचे की ओर होना चाहिए, तब हमारा यहाँ पे सेंसिटिव बहुत हाई हो जाता है और हमारा चेस्ट पे एम नहीं रुकता, जबकि हम लोग हेडशॉट आराम से मार सकते हैं ऐसे में। अब ये पॉइंट में तुमको मूवमेंट वाला कैरेक्टर का जरूरत पड़ने वाला है, जैसे केली, डीजे आलोक, जोसेफ, ये जितने भी आपको मूवमेंट वाले कैरेक्टर दिखते हैं वो अपने हिसाब से सेट कर लेने, आप किससे अच्छे से खेल पाओगे। वैसे एक्टिव स्किल में डीजे आलोक होता है, अगर आप डीजे आलोक के साथ नहीं खेल पाते तो इसको स्किप कर सकते हो, केली वेली लगा लो, जोसेफ लगा लो, और फिर आपको ये परफॉर्म कैसे करने वो मैं आपको बताता हूँ। देखो यहाँ पे तुमको एक बंदा दिख रहा है, अगर मैं यहीं से फायर करूँ तो उसको हेडशॉट लग सकता है, लेकिन ये भी चांस है कि वो भी मेरे को मार सकता है हेडशॉट, तो इसके लिए मेरे को इधर से ड्रैग नहीं करने हैं, ठीक है। यहाँ से ना करके बल्कि मैं उसके जस्ट पीछे जाके उधर से ड्रैग करूंगा और रोटेशन ड्रैग करूंगा, बहुत मक्खन वाला हेडशॉट लगने वाला है। जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहीं से मैं अगर ड्रैग करूँ तो वो भी मेरे को हेडशॉट मार सकता है, लेकिन मूवमेंट के साथ, जबकि हमारा मूवमेंट वाला कैरेक्टर मैंने लगा रखा है, तो यार मूवमेंट के साथ मैं उसके जैसे पीछे जाऊंगा उसके बाद सुपर जंप लेंगे और हेडशॉट मार देंगे। तो इस पॉइंट में होने वाला कि बेवजह आपको जंप करके नहीं मारना है, मतलब देखो अगर सामने वाले बंदे के पास एसएमजी गन है तो तुमको बार बार जंप नहीं करना। ऐसे में होगा कि अगर तुमने शॉटगन लेके रखा है या एसएमजी गन लेके रखा है और सामने वाला बंदा दौड़ के आ रहा है, जंप करके आ रहा है, तो अगर स्प्रे करते हो उसके ऊपर तो 110% red number ही लगेंगे। और हाँ यार, जब भी तुम फायर करते हो तो यार तुम्हारा पैर जमीन पे टच होना चाहिए, तब ज्यादा एक्यूरेसी के साथ हेडशॉट लगता है।
उसको।
तो यहाँ पे बेवजह तुमको जंप करने की कोई जरूरत नहीं है। अगर तुम सामने सामने से फाइट लेते हो, जैसे कि मैंने पिछले पॉइंट में बताया कि तुमको सुपर जंप पीछे जाके लेने हैं, और अगर तुम सामने से फाइट ले रहे हो तो तुमको जंप करने का जरूरत नहीं है। अगर एसएमजी गन लेके बैठे हो तुमको नीचे से ही फायर करने, जैसा कि देख सकते हो यहाँ पे कितना अच्छे से हेडशॉट लग रहा है।
हो तो।
और अगर मैं जंप करूँ तो सामने वाले बंदा अगर स्प्रे मेरे ऊपर करता है तो मैं आराम से मर जाऊंगा, तो ये बात पे ध्यान। और यार ये आखिरी पॉइंट में हम लोग बात कर लेते हैं, अगर तुम्हारे हाथ में यूएमपी है तो तुमको चार गोली ज्यादा यूज ही नहीं करना।
ध्यान रखना।
जैसे ही स्प्रे करते हो तो चार से पांच गोली चलाओ, उससे ज्यादा तुमको स्प्रे करने की कोई जरूरत नहीं है। अगर ज्यादा स्प्रे करते हो तो तुम्हारा रिकॉइल बहुत होगा और एनिमी को हेड लगेगा नहीं और उससे पहले तुमको ही मार देगा। अब बात कर लेते हैं अदर गन के बारे में, जैसे एम पी फोर्टी हो गया तो उसमें थोड़ा ज्यादा स्प्रे कर सकते हो, लेकिन जरूरत से ज्यादा करोगे तो रिकॉइल हो जाएगा और तुम मरे, मारे जाओगे और सामने वाला बंदा तुमको आराम से मार के चला जाएगा। तो यार इस बात पे ध्यान रखना है कि ज्यादा देर तक फायर नहीं करना, जितना कम हो एक बार फायर करो, फिर ग्लोअल लगाओ, और ग्लोअल नहीं है तो कवर में जाओ। मतलब कुल मिला के बात करें तो तुमको रिकॉइल नहीं करवाना है अपने गन को। और वन टेप वाली अगर गन है तो तुमको तो आराम से एक ही टेप मारने, फिर ग्लोअल लगानी है, तो सबको पता है। एसएमजी के बारे में मैंने ये बता दिया, तो इसको यूज करो और यार बहुत ज्यादा अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलने वाला है। तो यार आज की वीडियो में इतना ही, मैं चलता हूँ, और यार जरूर से दबा देना मतलब सब्सक्राइब का बटन और बेल आइकन ऑल पे सेट कर लेना, लाइक का भी बटन दबा देना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।